नमस्कार, आप देखे हैं Sahil free dish YouTube channel पर एआई प्रिया को। आज हम आप लोगों को DTH से संबंधित जानकारी इस वीडियो में बताएंगे। खुशखबरी, free ration के बाद अब लोगों को मुफ्त में DTH देगी सरकार, जाने किसे मिलेगा फायदा। कैबिनेट ने 4 जनवरी 2023 को 2539 करोड़ रुपए की लागत वाली broadcast infrastructure network development PIND योजना को मंजूरी दी है। यह रकम ऑल इंडिया रेडियो और Doordarshan के आधुनिकीकरण और विस्तार पर खर्च होगी। फ्री DTH डिस्ट्रीब्यूशन, कमजोर वर्गों को मुफ्त में एक साल का राशन फ्री देने के बाद अब सरकार लोगों को शिक्षा, सूचना और मनोरंजन के लिए फ्री में DTH DTH देगी। कैबिनेट ने 4 जनवरी 2023 को 2539 करोड़ रुपए की लागत वाली broadcast infrastructure network development PIND योजना को मंजूरी दी है। यह रकम ऑल इंडिया रेडियो और Doordarshan के आधुनिकीकरण और विस्तार पर खर्च होगी। वर्तमान में Doordarshan Doordarshan 28 रीजनल चैनलों सहित 36 टीवी चैनलों का संचालन करता है और ऑल इंडिया रेडियो एआर 500 से अधिक प्रसारण केंद्रों का संचालन करता है। यह योजना देश में एयर एफएम ट्रांसमीटरों के कवरेज को भौगोलिक क्षेत्र के अनुसार 59 परसेंट से बढ़ाकर 66 परसेंट और और आबादी के हिसाब से 68 परसेंट से बढ़ाकर 80 परसेंट कर देगी। वाइंड योजना के तहत रिमोट, जनजातीय, वामपंथी उग्रवाद प्रभावित और सीमावर्ती क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को एक लाख से अधिक DD free dish STB, DD free dish STBs मुफ्त में दिए जाएंगे। प्रसार भारती देश के सार्वजनिक प्रसारक के रूप में Doordarshan और आकाशवाणी के माध्यम से देश के दूर दराज क्षेत्रों में लोगों के लिए सूचना, शिक्षा, मनोरंजन और सहभागिता का सबसे महत्वपूर्ण साधन है। सार्वजनिक प्रसारण के दायरे को बढ़ाने के अलावा ब्रॉडकास्टिंग उपकरणों की आपूर्ति और स्थापना से संबंधित निर्माण और सेवाओं के माध्यम से अप्रत्यक्ष रोजगार पैदा करने की भी संभावना है। टीवी रेडियो प्रोडक्शन, ट्रांसमिशन और संबंधित मीडिया से जुड़ी सेवाओं समेत अलग अलग कंटेंट निर्माण के क्षेत्र में अनुभवी व्यक्तियों के लिए एयर और डीडी के कंटेंट निर्माण व रचनात्मक कंटेंट के क्षेत्र में अप्रत्यक्ष रोजगार की पर्याप्त संभावनाएं हैं।